नमस्कार आज हम जानते हैं तुलारासी के बारे में कि 2024 का आने वाला समय तुलारासी के जातकों के लिए यानि कि आप के लिए कैसा रहने वाला है प्रियदर्शकों तुलारासी का जो टाइम 2024 का चलने वाला है ये बहुत ही सुब लेकर के आने वाला है आपके लिए मालक्षमी की इतनी जवर्जस्त कृपा होगी और साथ में गुरुदेव की इतनी जवर्जस्त कृपा होगी कि आप सोच भी नहीं सकते हैं इतना अच्छा समय आ रहा है लेकिन कुछ समय अगर अच्छा भी होता है तो कहीं ने कहीं थोड़ी बहुत कमिया भी होती है तो जी आज उसी पे भी हम चर्चा करेंगे कि तुला रासिवालों के लिए आपके लिए दो हजार चोबिस का टाइम किस प्रकार से जाने वाला है तो सबसे पहले हम आपको चलते हैं कि आपके मान-सम्मान प्रतरष्ठा में बृध्धी होने वाली है प्रियद्रसको अगर मान-सम्मान प्रतरष्ठा में बृध्धी हो रही है तो कहीं न कहीं हम पावर में भी आ रहे हैं बिसनस में भी हम अच्छा ग्रोथ करने वाले हैं तो ये इस्थिति यहां बनते हैं कि हमारा मान-सम्मान जो है कि 2024 का आपके जीवन की दसा तिसा परवर्तित करने वाला है, क्योंकि पीछे अगर हम देख रहे हैं, तो काफी स्टगल आप ने किया, काफी महिनत किया, तो उस महिनत का रिजल्ट यहाँ पर आपको देखने को प्राप्त होगा, अर्थार कि Career Point of You से आपके लिए बहुत इसी तरुप से है कि बहुत अच्छा परिवर्तन आपको देखने को प्राप्त हो सकता है, प्रयास आपको करना पड़ेगा, साथ में अगर कोई बिजनस के लिए अगर आप ट्राई कर रहे हैं कोई बिजनस साथ साथ में करने के लिए तो 2024 का समय आपके लिए काफी द्यार्थियों के लिए बहुत कड़ी मेहनत करने पड़ेगी, क्योंकि शनी अच्छी स्थिती में हैं तो लेकिन परन तो आपके कुम रासी पर गोचर में रहेंगे, तो निस्चित रूप से कि थोड़ा सा पढ़ाई की तरफ आपको फोकस करने दैनिक रोजगार के लिए लाब के लिए और आपके धन के लिए, सनी से थोड़ा चाँ आपको इवेर रहना पड़ेगा, क्योंकि सनी के कारण से क्योंकि अत्यतिक बोल देना ही भी आपके लिए हानिकारक शिद्ध हो सकता है, अतहा वाणी पर भी आपको कंट्रोल रखना पड़ेगा, अगर आप ऐसा चाहते हैं कि बिजनिस में अच्छा ग्रोथ करें या फैनिस में जो हैं कि अच्छा ग्रोथ करें, तो आपको यहाँ पर करना करें, वाणी पर पिसेश आपको संयम रखना पड़ेगा, क्योंकि किसी कोई भी बात अगर आप बोलेंगे, हो सकता है आपकी ब तो इसके कारण से जो हैं थोड़ा सा अवेर हैं, पर अगर खास करके बिद्यार्तियों के लिए भी जो हैं ये चीज़े लागू होता है, कि अगर कोई चीज़ इसमन करनी हैं उनको तो ब्रह्म मुहूर्त में उट करके अध्धन इत्यादी करें, तत्पस्चात जेकी कि आ बहुत अच्छा सुनहेरा मौका मिलेगा, क्योंकि सूर्य और मंगल की जो उपस्तित आपके पराक्रम भाव में इस पस्तित होगा, तो मंगल पराक्रम भाव में जो हैं कि आपके लिए काफी अच्छा रहने वाला है, बस्थी से भी स्टार्टिं֎म से आई कि जनौरी से ह करके आपको जोटना पड़ेगा सफलता आपकी कदम चुमेंगी लेकिन मई के बात में जैसे ब्रहस्पति देओ अपना राशी परिवर्तन करके मेंस राशी से निकल करके ब्रशब राशी में आएंगे आपके अस्टम अस्थान पर तो कहीं न कहीं ये टाइम जो हैं विदिन सरकारी डाकूमेंट से तो बहुत सोच समझ करके जो हैं कि आपको सिगनीचर करना पड़ेगा अन्यता बहुत बड़ी प्राबलम में जो हैं कि आप वसकते हैं दूसरा आपको क्योंकि यहां पे इस्तिती दिख रही है कि बहुत डिस्टरवेंस इस्तिती दिख रही हैं मई ड्हांस रहेगा जिनको कोई पुरानी भीमारी थी वो भीमारी मई के बाद में जो हैं कि पुना सामने आने वाली है अपने स्वास्त का विशेश आपको ध्यान रखना पड़ेगा अन्य था आपका स्वास्त काफी बिगड सकता है और ये स्थिती जो हैं कि काफी खराब हो श जैसे कि कोई अस्थान परिवतन करना चाह रहे हैं या बाहर जाने के लिए अगर आपने प्लानिंग किया है तो मई के बाद में योग बनेगा जिससे हम कह सकते हैं कि आप बाहर जाने के लिए तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो निश्चित रोप से है कि आप जा सकते हैं सफ श्रयाल्ता आपको मेरेगा कहीं पर भी अगर आपको रुकावटे अगर आभी नहीं हैं तो एक बार अपनी लग्न कुंडली को एक बार जरूर आप अध्धन करवाईएगा उसको और अध्धन करवाने के बाद में जहां पर उनकी रुकावटे हो रहे हैं प्राइनर्स की जो ग्रह की उपस्तिती बहुत अच्छी नहीं होगी, उनका शमाधान होना चाहिए, उनके लिए आपको होम रेमेडी करनी चाहिए, तो उस प्रकार से करेंगे, तो जो भी रुकावटे होंगी, वो निश्चित रुप से है कि रुकावटे होंगी, और आपक का आने वाला मार्क जो है कि बिल्कुल खुलेगा, जिससे कि आप आगे जा सकते हैं, तो बिदेश जाने के लिए प्रबर योग का संयोग यहां पर बन रहा है, अगर आप कोई बिजनस करना चाहते हैं, और पार्टनर्सिप में अगर करना चाहते हैं, तो यहां पे मैं के बाद में जो हैं कि आपस में रिष्टे काफी खराब होंगे और अन्तता जो हैं कि विजनस पर शाय आपको बंड करना पड़ेगा कुई बात करते हैं कि अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो यहां पर बहुत सतरकता के साथ में आपको करना है हो शकता है कि आप माता-पिता के खिलाफ जाकर के जो है कि साधी कर सकते हैं, कोट मैरिस भी कर सकते हैं, लेकिन ये परिस्तितिया आपके साथ में बनेगी मैं के बाद में, जब रहस्पति आपके अस्टम वातान यानि कि ब्रिशब राशी पर गोचर करेंगे, तब जाकर कि बहुत बिर्म इस्तिया जो है के उत्पन होंगी, और ऐसी स्थिति में जो है, आपको ऐसा कदम उठाने के लिए मजपूर हो सकते हैं, कि माता-पिता के साथ से हट करके जो है की भिवाह कर सकते हैं, या हम जिसे हम कह सकते हैं, कहा जाता है कि भाग करके साधी कर लेंगे, त अगर आपके परिवार में अगर महिला है तो आपका हस्बेंड के छोटे भाई को थोड़ा सा स्वास्त से सम्भंधित प्राबलम जहांपर हो सकती है। की इस्तिती यहां पर दर्श आ रही है अब इसका हम उपाय क्या करेंगे कि जिससे कि हम इन चीजों से बच सके उपाय शर्व प्रथम आपको उपाय करना है शनी देव का क्योंकि आपके रासी के लिए जो है कि सबसे सर्वोत्तम ग्रह जो माना जाता है सर्वाधिश दियोग ग्रह माना जो जाता है वो शनी माना जाता है तो शनी को आपको स्टॉंग करना है शनी के बीज मंत्रों का जाप करना है और पीपल के ब्रक्ष के नीचे एक सर्वों का तेल का दीपक जलाएंगे नीचे काला तिल या फिर काला उरद रख करके फिर उसके बाद में सर्वों कि तेल का दीपक चलाएं, शनी भगवान के ओम सम्शनी श्राय नमा, इस मंत्र का उच्छारन कड़े मंदिर के समक्स बैठ करके, एक चीजे यहाँ पर होगा कि जो आपका कारी बिलंब से हो रहा है, यह बिलंब से नहीं होगा, रोग से शम्मंधित, कोई पुना रोग आपक क्या उपाय करना है, उसके लिए आपको गुरू का उपाय करें, ब्रश्पती देव के बीज मंत्रों का जाप करें, अतह, या फिर पीले वस्त्र कादान करें, या बेशन की रोटी पर कुछ उसमें तेल लगा लीजे, चरसो का, या घी लगा लीजे, या उसके उपर जो है कोई सबजी, चीनी, या गुड इत्यादी रह करके ब्रश्पतिवार को आप गाय को जरूर खिलाईएगा, गौगरास जो है कि आपको निकालना है, ब्रश्पतिवार के दिन तो आपके लिए कम पलसरी है, तो इससे स्वास्त में होने वाली जो प्राप्लम सो होगी, वो भ दिख रहा है, तूसरा आप उपाय करेंगे सूर्य का और मंगल का, शूर्य का आपको उपाय इसलिए करना है कि जिससे जो लाभ में कमी आ रही है, शिक्स मंथ के बाद में यानि कि मई के बाद में, और ऐसा नहीं है, कोई भी उपाय गर आप करेंगे तो जो या फिर आप गायत्री मंतर से दे सकते हैं, लेकि देखें सूर्य को जल देने का बिधान भी है, एक बिधी भी है, सभी लोग खड़े हो करके कर देते हैं, वो अपना-पना मत है, लेकिन मेरा अपना मत है कि आप बैठ करके तांबे के या पीतल के पात्र में आपको लाल फ नियमता ये कहता है, बाकी तो आप केशे भी दे सकते हैं, आप सतंत्र हैं उसके लिए, लेकिन जो नियम हैं, जो सास्त्रोक्त नियम हैं, उस नियम से जो हैं कि भगवान शूर्य को अरग देंगी, आपके कॉन्फिडेंस में डेपलब देखने को मिलेगा, और जब आपका कॉन्फिडेंस अच्छा होगा, तो आकास को भी धरती बे जुकानी के सकती आपके अंदर में होगी, और शूर्य का उपाय रहेगा, तो मंगल की जो परिस्थिती हैं, आपकी रासी पर होने वाली है, ये बहुत अच्छी इस्थिती यहां पर दस आती है, तो मंगल का भी हनुमान चालीशा बजरंगमान का पाठ करें, और ततो उपरांत जो है कि हनुमान जी के दरसन मंगल बार के दिन करना आपके लिए अति आवश्यक हो गया है, तो इस प्रकार से जो है कि अगर आप उपाय करते हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, और आने वाल चोट अगर आपको लगेगी, तो आपके मस्तक पर लगने के संयोग बन रहे हैं, 2024 में, तो बाइकल या वाहन कोई भी अगर आप चला रहे हैं, तो थोड़ा सा शावधानी से आपको चलाना चाहिए, और इसके लिए जब भी आप वाहन के लिए चलाने के लिए निकले या जो भी ऐसी कोई घटना घटने वाली होगी, तो कहीं न कहीं ये चीज़े जो हैं के टलते हुई नजार आएं, बाकी बिजनस बेशाय में जो हैं के आपके लिए काफी अच्छा रहेगा, सेहत आपका काफी अच्छा बना रहेगा, कोई मंगल कारी होने की शंभावना पू का कोई यूजना अगर आपने बनाई है, तो 2024 में जो हैं के पूर्ण होती हुई देख रहे हैं, तो तुला रासी के जातकों के लिए आज के लिए बस इतना ही, अगली अविशोड के लिए पूरा मिलेगे, तब तक दिलिजी जाज़त, नमस्कार कितना हुआ?